दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों मैं सार्वजनिक रूप से कहना चाहता हूं कि मेरे समय का पल पल और शरीर का कण कण देशवासियों के लिए है। हर पार्टी और हर नेता के हार जीत का पूरा विश्लेषण करेंगे, तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों प्रधानमंत्री narendra modi जब BJP मुख्यालय पहुंचे तो वहां उनके स्वागत के लिए हजारों कार्यकर्ता पहुंचे। उसके साथ ही BJP अध्यक्ष अमित शाह, सुषमा स्वराज, राजनाथ सिंह मौजूद हैं। लोकसभा चुनाव में लगातार दूसरी बार प्रचंड मोदी लहर पर सवार भारतीय जनता पार्टी रिकॉर्ड सीटों के साथ केंद्र में सत्ता पर काबिज होने जा रही है। निर्वाचन आयोग की ओर से जारी मतगणना के रुझान के अनुसार भाजपा जहां 300 सीटों पर आगे चल रही थी, वहीं कांग्रेस इक्यावन सीटों पर आगे है। आयोग के सभी 542 सीटों के रुझान जारी किए हैं। अगर मौजूदा रुझान अंतिम परिणामों में परिवर्तन हुए तो भाजपा 2014 के अपने प्रदर्शन में सुधार कर ज्यादा सीटें जीतती दिख रही थी। 2014 में भाजपा ने लोकसभा की 543 सीटों में से दो सौ बेरासी सीटें जीती थी। भाजपा नित राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी एनडीए 2014 में 336 सीटों के मुकाबले 343 सीटों पर काबिज होता दिख रहा है। चुनाव रुझानों पर बाजार ने भी स्वागत किया है। बीएसई सेंसेक्स ने पहली बार चालीस हजार की ऊंचाई को छुआ, वहीं एनएसई के निफ्टी ने 12,000 के स्तर को पार किया है। अमेरिकी डॉलर के मुताबिक रुपया भी 14 पैसे मजबूत होकर के 69.51 पैसे रह गया है। विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने ट्वीट कर प्रधानमंत्री मोदी को बधाई दी। सुषमा स्वराज ने ट्वीट करके कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी भारतीय जनता पार्टी को इसकी बड़ी जीत दिलाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं देशवासियों के प्रति हृदय से कृतज्ञता व्यक्त करती हूँ। प्रधानमंत्री ने देश के संबोधन में कहा कि कुछ लोग संपन्न प्रमुख से लेकर के राष्ट्रीय प्रमुख तक सबको फिर से अभिनंदन करता हूं। सरकार भले बहुमत से बनी हो, लेकिन देश सर्वमत से चलता है। हमें आगे देखना है और सबको साथ लेकर के चलना है। प्रचंड बहुमत विश्व को अभिंचित करने की वाली घटना है। 2014 से लेकर के 2019 तक आते आते सेकुलरिज्म का नकाब पहनकर देश को गुमराह करने का हिम्मत नहीं कर पाया है। यह उस शख्स की विजय जिसको घर मिला है। 2022 तक सबको घर मिलने वाला है। जी हां दोस्तों, यह उस बीमारी की विजय है जिसका इलाज अब संभव हो पाया है। यह विजय देश किसान की विजय है। यह 40 करोड़ असंगठित कामगारों की विजय है जिसके लिए सरकार ने पेंशन शुरू की है। यह मोदी की विजय नहीं, देश के ईमानदार के लिए तड़पते हुए आशा आकांक्षाओं की विजय है। हम दो से दोबारा आने तक न हमने आदर्शों को खोया और न ही कभी नम्रता खोई।
हम इस विजय को जनता जनार्दन के चरणों में समर्पित करते हैं। सभी विजेताओं को बधाई देता हूं, चाहे वो किसी भी दल के हो, किसी भी प्रांत के हो, देश के उज्जवल भविष्य के लिए कंधे से कंधा मिला करके काम करेंगे। हम इस विश्वास के साथ सबको शुभकामनाएं देते हैं। आज कोई विजय हुआ तो हिंदुस्तान हुआ, लोकतंत्र हुई, जनता जनार्दन की विजय हुई। मैं चुनाव आयोग को, सुरक्षा बलों को इस लोकतंत्र के उत्सव की व्यवस्था को संभालने के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। जी हां दोस्तों, पूरे विश्व को भारत को लोकतांत्रिक शक्ति पहचानना होगा। नए भारत के लिए जनादेश लेने के लिए आज हम देख रहे हैं कि देश की जनता इस फकीर की झोली भर दिया है। जिस कार्यकर्ताओं ने पार्टी के लिए जान गंवाई है उसको मैं श्रद्धांजलि देता हूं, अमित शाह का कहना है। जी हां दोस्तों, जब तीन राज्यों के चुनाव हुए थे तब मैं कहा था कि कांग्रेस जीती जरूर है, लेकिन BJP हारी नहीं है। बंगाल में अत्याचार के बाद भी BJP ने शानदार प्रदर्शन किया है। मैं आंध्र प्रदेश के जगन रेड्डी को बहुत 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 बधाई देता हूं। मैं चंद्रबाबू नायडू को सलाह देता हूं कि इतना परिश्रम अगर आप वोट पाने के लिए किए होते तो खाता खुल जाता। दो दिन पहले एग्जिट पोल के रुझान आए थे तो कुछ लोगों ने महज नहीं हुए थे। आपको बता दें कि जब प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता की जीत हुई है, उत्तर प्रदेश में भी 50 सीटों से ज्यादा वोट मिले हैं। 17 राज्यों में 50 फीसदी से ज्यादा वोट मिले हैं। इतने लंबे चुनाव कार्यक्रम में कार्यकर्ताओं को परिश्रम प्रचंड बहुमत का कारण बना है। प्रधानमंत्री मोदी की रैली जीत का आधार बनी है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि आजादी के बाद ऐतिहासिक जीत मिली है। मैं सबसे पहले देश की जनता को धन्यवाद देता हूं, BJP मुख्यालय से संबोधन में कहा गया है। जब विजय देश की विजय है, जब 12 करोड़ कार्यकर्ताओं की विजय है। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी जब BJP मुख्यालय पहुंचे तो दोनों हाथ जोड़ करके उन्होंने स्वागत किया। तेजस्वी यादव ने कहा है कि जनादेश का सम्मान करते हुए श्री narendra modi जी को जीत की बहुत बहुत बधाई। आशा करता हूं कि इस कार्यक्रम को वो रोजगार, कृषि विकास और अर्थव्यवस्था पर ध्यान देकर के प्रधानमंत्री जी को लोगों की अपेक्षाओं पर खरा उतरेंगे। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी ने ट्वीट करके चौकीदार शब्द को हटा दिया है, कहा इस भावना को अगले चरण तक ले जाना है। जी हां दोस्तों, अमेठी से स्मृति ईरानी जीत गई है। मैं चाहता हूं कि प्यार से अमेठी की जनता को देखभाल करे। जी हां दोस्तों, rahul गांधी का कहना है। उन्होंने कहा है कि मैं प्रधानमंत्री मोदी को जीत की बधाई देता हूं। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के बहराइच लोकसभा सीट से भाजपा उम्मीदवार अक्षर लाल विजय घोषित किए गए हैं। आपको बता दें कि बिहार के दरभंगा लोकसभा सीट से भाजपा के गोपाल जी ठाकुर राजद के अपने निम्नतम प्रतिद्वंदी अब्दुल बारी सिद्दीकी को दो लाख अड़सठ हजार मतों से हरा दिया है। आपको बता दें कि BJP ने चार सीटें जीती थी, जहां पर दो सौ चौरानवे सीटों पर अभी चल रही है। आगे प्रधानमंत्री मोदी ने मंत्रियों के लिए सौ दिन का प्लान तैयार करने को कह दिया है। इस जीत के लिए सभी कार्यकर्ताओं को मेहनत का नतीजा हुआ है, लालकृष्ण आडवाणी का कहना है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी कहा है कि मैं प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व की जीत का बधाई देता हूं। BJP मुख्यालय जब पहुंचे अमित शाह तो हजारों कार्यकर्ता भी वहां पर मौजूद थे। शिरोमणि अकाली दल के प्रत्याशी हरमीत कौर के बाद भटिंडा सीट से आगे वो जीत गई हैं। आपको बता दें कि भाजपा के प्रत्याशी या केंद्रीय मंत्री हरदीप पुरी अमृतसर पर अपने निकटतम प्रतिद्वंदी कांग्रेस के गुरजीत औला को चार तैतालीस हजार मतों से वो पीछे रह गए हैं। जी हां दोस्तों, BJP की जीत पर प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि सबका साथ प्लस सबका विकास प्लस सबका विश्वास बराबर विजयी भारत हुआ है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि अमित शाह ने कहा है कि यह परिणाम विपक्ष द्वारा किए गए दुष्प्रभाव, झूठ, व्यक्तिगत अपेक्षित और आधारहीन राजनीति के विरुद्ध भारत का जनादेश है। आज का जनादेश यह भी दिखाता है कि भारत की जनता ने देश के जातिवाद, परिवारवाद और तुष्टिकरण को पूरी तरीके से उखाड़ फेंक करके विश्वासवाद और राष्ट्रवाद को चुना है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि चंद्रबाबू नायडू आज शाम आंध्र प्रदेश के सीएम से वो इस्तीफा दे देंगे। तेलंगाना में सीएम के चंद्रशेखर राव की बेटी कविता BJP प्रत्याशी डी अरविंद से इकतीस हजार फोटो से वो हार गई हैं। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, rahul गांधी क्यों नहीं समझ सके प्रधानमंत्री मोदी की रणनीति, पांच वो अहम बातें जो जानना आपके लिए बहुत ही जरूरी है। जी हां दोस्तों, तो पहला मुद्दा है राष्ट्रवाद का मुद्दा। ऑपरेशन बालाकोट के बाद से पूरा चुनाव मुद्दे के बजाय राष्ट्रवाद के आसपास सिमट गया था। प्रधानमंत्री मोदी ने भी एक रैली में पुलवामा में हुए शहीदों के नाम पर वोट मांगने की अपील की थी। हालांकि उसके बाद में अपने शब्दों को वो बदल दिए थे और चुनावी रैलियों में एयर स्ट्राइक का जिक्र करते हुए मतदाताओं को राष्ट्रवाद से प्रभावित करने की कोशिश की। जी हां दोस्तों, दूसरा जो मुद्दा था वो होता टीना फैक्ट्री काम पर। जी हां दोस्तों, BJP ने इस चुनाव में विपक्ष में प्रधानमंत्री मोदी की तुलना किसी और विकल्प पर मुद्दा भी जमकर के उठाया। वहीं कांग्रेस की ओर से प्रधानमंत्री मोदी के उम्मीदवार rahul गांधी विपक्ष के साथ अहम सहमति बनाने में नाकामयाब रहे और पूरे चुनाव में प्रधानमंत्री मोदी के मुकाबले एक सर्वमान्य नेता कोई नहीं बन पाया। यानी प्रधानमंत्री मोदी आगे, there is no attentive factory के विपक्ष के बिल्कुल ही नुकसान पहुंच गया। जी हां दोस्तों, तीसरा मुद्दा है रफाल के मुद्दे पर आक्रामक राजनीति हुई। कांग्रेस अध्यक्ष rahul गांधी ने दो साल से रफाल को मुद्दा उठा करके बना लिया है और जिसमें से rahul गांधी की ओर से भी मैं चौकीदार हूं जैसे भी नारे लगाए जा रहे थे, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने उसी अंजाम में उन्होंने कह दिया मैं भी चौकीदार हूं का नारा दे दिया। इस मुद्दे पर BJP ने एक बार फिर से बैकफुट पर जाने के लिए तैयार नहीं हुई थी। इसी बीच कांग्रेस अध्यक्ष rahul गांधी ने इसे मुद्दा सुप्रीम कोर्ट ने भी दे दिया, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट से उन्होंने फिर से माफी मांगनी पड़ी। जी हाँ दोस्तों, जो चौथी है वो है इस बार महंगाई नहीं बन पाया मुद्दा। इस चुनाव में खास बात यह है कि प्रधानमंत्री मोदी सरकार को महंगाई जैसे मुद्दे का सामना नहीं करना पड़ा। साल 2014 में चुनाव में कांग्रेस की सरकार से सामने मुद्दा महंगाई का था। इसकी बड़ी वजह यह थी कि प्रधानमंत्री मोदी सरकार के पूरे पांच वर्ष तक पूरे तरीके से नियंत्रण में रखा। सरकार में आते ही प्रधानमंत्री मोदी ने कामकाजियों के नकेल कसना शुरू कर दिया, जिसका असर साफ दिखाई दे रहा है। जी हां दोस्तों, पांचवा जो मुद्दा है वो है उज्ज्वला किसान निधि और शौचालय योजना। BJP सरकार ने जीत के इस योजनाओं को भारी असर उठाया है। चुनाव से पहले दो दो हजार रुपए की दो किस्तें किसानों के खाते में जा चुकी थी।
और पूरे पांच साल में सरकार के जो स्वच्छता अभियान शुरू किया था उसके तहत मिलने वाले शौचालयों में चर्चा गांव-गांव हो रही है। दूसरी ओर उज्ज्वला योजना के तहत कई लाख घरों में सिलेंडर भी पहुंचाए गए। माना जा रहा है कि इस योजना का असर वोटरों पर जरूर पड़ा है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, BJP की बम्पर जीत पर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने प्रधानमंत्री मोदी को बधाई दी। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के BJP की जबरदस्त जीत पर पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने ट्वीट करके कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी को बधाई दी। ट्वीट करके उन्होंने कहा है कि भाजपा और उसके सहयोगी दलों के चुनावी जीत कर मैं प्रधानमंत्री मोदी को बधाई देता हूं। इमरान खान ने कहा है कि हम विकास और सौहार्द के लिए साथ काम करेंगे, दक्षिण एशिया में शांति के लिए काम करेंगे। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी को दुनिया भर से नेता बधाई दे रहे हैं। इसमें से चीन, जापान, रूस, इजराइल, नेपाल समेत कई राष्ट्र के राष्ट्राध्यक्षों ने प्रधानमंत्री मोदी को बधाई दी। इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने प्रधानमंत्री मोदी को बधाई दी है। नितिन ने कहा है कि हम अपनी दोस्ती की ओर मजबूत करेंगे। जी हां दोस्तों, इसके अलावा चीन के राष्ट्रपति ने भी प्रधानमंत्री मोदी को बधाई दी। दोनों देशों के संबंधों में और मजबूती लाने की उम्मीद जताई है। वहीं जापान के प्रधानमंत्री शिंजो अबे, रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, भूटान के नरेश जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक, अफगानिस्तान के शासन अशरफ गनी ने भी प्रधानमंत्री मोदी को जीत के लिए बधाई दी। आपको बता दें कि अभी तक रुझानों में एनडीए को 345 सीटें, यूपीए को तिरानवे और अन्य को एक खाते में 104 सीटें पर आगे चल रही हैं। हिंदी अलर्ट और भारतीय जनता पार्टी के पूरी तरीके से सफाया कर, करती दिख रही है। गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड में भाजपा क्लीन स्वीप करती नजर आ रही है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में महागठबंधन के होने के बावजूद भी बेहतर प्रदर्शन कर रही है।